कि हम लोग एक हैं और एक रहेंगे एक रहेंगे और कहिने कहीं मैं आपको बता दूँ कि एक बहुत बड़ा संदेश पहुंचता है पूरे भारत वासियों के लिए की है बाट कर गलती कि एक ही खांदान अच्छा था आज भी कराची की गलियों वाले कहते हैं कि अपना हिंद है और जैसा कि आप देख रहे हैं आज हम लोग एक छोटा सा पाटी कर रहे हैं जो बेवसाई लोग हैं यहाँपे और सबसे पहले ही मैं आपको सोचा कि मैं दिखा दू कि क्या क्या हम लोग आज पाटी में नास्ता करने वाले हैं चिकेन चिली, सलाग और तंदूरी रोट आज का ये पार्टी जो है इसका कोई खास मकसद नहीं है लेकिन मकसद जरूर है ये दिखाने के लिए उन लोगों को जो ये सोचते हैं किस तरीके से दो समुदायों को बाट करके और सत्ता की राजनीती हम लोग करें वो इसलिए हम लोग पाटी यहां पे कर रहे हैं और मैं आपको बता दूँ कि इस पाटी में कौन-कौन लोग हैं यह भी मैं आपको बताऊंगा यहां पे अमजद भाई हैं अमजद भाई क्या क करेंगे आज का यह पाटी के बारे में क्या करना है इस तो बहुत खुशी की बात है कि हम लोग अटंडम जो है कि पाटी बन गई कल संदे हैं कि बनाना है तो इस पाटी में यह जो तंदूरी और चिकेंचिली का पाटी आप कर रहे हैं और इस टेबल पर जो यह नास्ता लगा हुआ है तो देखा जाए तो आपके साथ यहां पर गोविन जी है गोविन सोनी तो किस तरीके से आप खा रहे हैं इस टेबल पर आपको क्या लग रहा है मतलब तो क्या कहेंगे इसके बता रहा हूं कि हिंदू और मुसल्मान दोनों इस टेबल पर एक ही दस्ताखान पर आज खा रहे हैं तो क्या कहेंगे कि इसके बारे में आपको कैसा लग रहा है हमारे साथ सीवं भी हैसे से मैं कुछ जानने की कोशिच करूंगा हैं वह साइल लोग हैं दुकंदार लोग क्या लग रहा है आपको कैसा लग रहा मतलब एक तरफ एक ही दस्ताखान पर हिंदू और अब नहीं चाहता है तो देखा जैसा कि आपने हमारे अमजद भाई भी थे गोविन सोनी भी थे और सीवम इन लोगों ने क्या बताया अभी हमारे साथ सभी लोग दस्तखान पे एक दस्तखान पे दोनों समुदाय के लोग बैठ करके किस तरीके से खानी की तैयारी में है और कहीं ने कहीं मैं आपको बता दूँ कि एक बहुत बड़ा संदेश पहुच और हम सभी लोग दिखा देना चाहते हैं कि कहीं बटवारे की कोई बात नहीं है और एक ही दस्तखान पे हम लोग बैठ करके आज कल कभी भी हम लोग खा सकते हैं और खाते रहेंगे ये उन लोगों के लिए भी मैं बताना चाहता हूं जो हमारे बैवसाई लोग हैं जिस त बंदार लोग हैं एक जगह बैठ करके आप लोग महीने दो महीने कभी भी आप टेबल पर खाते रहेंगे और इस तरीके का एक तक परती आगे अगर पहुशता रहेगा सभी लोग देखते रहेंगे तो यह हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल बनके रहेंगे ज देखिए अमजद भाई बड़ी तेजी में हैं आईए गोविंदी गोविंदी आईए सामने और निकाली अपनी रोटी सलाद चिकेंचीली और इसी तरीके से हम लोग पाटी करते रहेंगे और आगे लोगों तक भी संदेश पहुशाते रहेंगे कि इस तरीके से सभी किये कहीं कोई बटवारा रही है इसी तरीके से एक बोतल रखिए जिस बोतल में सभी लोग पानी पियें एक गिलास रखिए कि उसी बो गिलास में सभी लोग पानी पियें कोई बटवारे की बात नहीं होती है सच ही कहा है मैं एक बता दूँ बटवारे की जहां तक एक वो गलती कि एक ही खांदान अच्छा था आज भी कराची की गलियों वाले कहते हैं कि अपना हिंदुस्तान ही अच्छा था अच्छा लग रहा है इकी तस्ता खान पे मजा आ खाने में सब लोग है बेवसाही लोग जो यहां पे हैं इस तरह का पाटी होना चाहिए हर एक दो महिना पे एक महिना पर हर पाहली को इससे क्या संदेश पहुंचेगा घार आप चारगी पहुंचेगी हापस मेल मुहबद ब तो इन्होंने बिल्कुल वेवाकी से कह दिया कि हम लोग एक हैं और एक रहेंगे एक रहेंगे कोई नहीं बाढ़ सकता है आइसी तरीके से एक पिलेट में खाते रहेंगे कंदे से कंदे मिला के चलते रहेंगे वह बहुत बड़ी बात इन्होंने कही देखा किस तरीके से यह एक तका मिसाल का जाएगा इसको चाहिजी तरह भी करीजे कम है